नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, कसा है, केम छो, hello and welcome to GATE ACADEMY। So दोस्तों, आज मैं तुम लोगों से एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करूंगा। ये क्वेश्चन है GATE 2021 का, बट ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है। वाइब्रेशन में transmissibility टॉपिक का क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन से बहुत सारा कॉन्सेप्ट सीखने को मिलेगा, क्लियर होगा तुम लोग का मेनली, और खासकर transmissibility के जो ग्राफ से रिलेटेड तुम लोग को डाउट होता है वो सारा क्लियर हो जाएगा। मतलब क्वेश्चंस के थ्रू तुम लोग चीजों को कैसे समझ सकते हो ये भी तुम लोग को समझ में आएगा। क्लियर है? तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, transmissibility का क्वेश्चन है। transmissibility का ये ग्राफ को क्लियर करेगा। इस क्वेश्चन को मैं ग्राफ से ही डिस्कस करूंगा, ठीक है। चलो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से पहले मेरा छोटा सा इंट्रोडक्शन, जैसे कि सब जानते हो मेरा नाम रामानंद बंसल, आपका आरबी सर। मैंने 2014 में गेट क्रैक किया था with all India rank 70 in mechanical branch. उसके बाद मेरा सिलेक्शन IOCL, HPCL and BARC में हुआ था। फाइनली मैंने IOCL ज्वाइन किया in as operation officer in Hazira terminal Surat. वहां एक साल काम करने के बाद मैंने जॉब से क्विट किया और उसके बाद से ही लगातार मैं GATE NDSC के लिए पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो चलो क्वेश्चन का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। यही क्वेश्चन है जो हम लोग का GATE 2021 में आया था। transmissibility का बहुत अच्छा क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या बोल रहा है, ध्यान देना। अब मशीन ऑफ मास 100 केजी, ये पहले तो सिंपल गिवन डाटा है। मशीन का मास 100 केजी दिया है, एम इक्वल टू मैं उसको लिख लिया हूं साइड में, ठीक है। Is subjected to an external harmonic force with frequency 40 radian per second. मैं फोर्स की फ्रीक्वेंसी को ओमेगा से डिनोट करूंगा, तो हम लोग को यहां फोर्सिंग फ्रीक्वेंसी दिया है ओमेगा कितना, 40 रेडियन पर सेकेंड, दैट्स इट। हाँ, Uh, the designer decide to mount the machine on an isolator to reduce the force transmitted to the base, to the base और फाउंडेशन। मतलब आइसोलेटर लगाया ताकि जो बेस पे फोर्स ट्रांसमिट हो रहा है वो कम हो जाए। उस आइसोलेटर में चार ऑप्शन दिया है। Isolator can be considered as the spring of stiffness K and damper with damping coefficient zeta. तो डैम्पर का, सॉरी, डैम्पिंग फैक्टर जीटा, तो डैम्पर का स्प्रिंग का स्टिफनेस को के बोल दिया और डैम्पिंग फैक्टर को जीटा, और के और जीटा का चार कॉम्बिनेशन मेरे को दिया है, मतलब चार टाइप का ऑसिलेटर का ऑप्शन है, 1 2 3 4। क्वेश्चन क्या आ रहा है, हमको अरेंज करना है इस आइसोलेटर को इन असेंडिंग, असेंडिंग मतलब increasing order of force transmitted to the base, यानी force transmitted to the base को अगर मैं एफ टी से डिनोट करूं तो एफ टी के इंक्रीजिंग ऑर्डर पे इनको अरेंज करना है, ठीक है। अच्छा, एफ टी के इंक्रीजिंग ऑर्डर पे अरेंज करना है तो मेरे को क्या पता है, एक टर्म आता है transmissibility. यहां मैं इन टर्म्स को सीधा लिख दिया हूं क्योंकि हम लोग इसको ग्राफ से सोल्व करेंगे। transmissibility क्या होता है, F T upon F naught. हाँ sir, F T force transmitted to the base है। मेरे को एफ टी के इंक्रीजिंग ऑर्डर पे इसको अरेंज करना है, मतलब सबसे कम एफ टी वाले आइसोलेटर को पहले, उसके बाद वाले को, उससे ज्यादा वाले को बाद में, सबसे ज्यादा वाले को लास्ट में। अब मेरे को ये पता है कि F T by F, F T ज्यादा होगा तो एप्सिलॉन भी ज्यादा होगा क्या, यानी मैं इसको ये भी हो सकता है कि मेरे को एफ टी के इंक्रीजिंग ऑर्डर पे इसको अरेंज करना है, यानी transmissibility एप्सिलॉन के इंक्रीजिंग ऑर्डर पे, यानी मेरे को इसको एप्सिलॉन के इंक्रीजिंग ऑर्डर पे अरेंज करना है। एप्सिलॉन को निकालने का फॉर्मूला ये होता है, अगर फॉर्मूले से सॉल्व करोगे, बट इतना लेंथी फॉर्मूला और चार बार इसको यूज करना पड़ेगा। चारों केस का पहले तो जीटा और आर निकालोगे। ये फॉर्मूला में क्या आ रहा है, जीटा और आर।
जीटा क्या होता है? डैम्पिंग फैक्टर जो ऑलरेडी दिया हुआ है। आर होता है frequency ratio which is omega by omega n, जहां ओमेगा मेरा फोर्सिंग फ्रीक्वेंसी जो दे रखा है 40 रेडियन पर सेकंड, और ओमेगा एन सिस्टम की नेचुरल फ्रीक्वेंसी जो स्टिफनेस के और मास पे डिपेंड करता है। मास तो सबका सेम है 100 केजी, बट के चारों केस का अलग है। तो हम लोग क्या करेंगे, चारों केस का आर निकालेंगे omega n root over K by M use करके, ठीक है, ओमेगा एन निकालेंगे सॉरी, और ओमेगा एन निकल गया तो यहां से आर निकल जाएगा क्या, और जैसे ही फर्स्ट केस का आर और जीटा को यहाँ पुट करेंगे एप्सिलॉन 1, सेकंड केस का आर जीटा पुट करेंगे एप्सिलॉन 2, थर्ड केस का पुट करेंगे एप्सिलॉन 3, फोर्थ केस का एप्सिलॉन 4। और मेरे को इंक्रीजिंग ऑर्डर तो मैं अरेंज करना है तो सबसे कम एप्सिलॉन वाले को पहले, उससे ज्यादा वाले को बाद में, और सबसे ज्यादा वाले को लास्ट में अरेंज कर देंगे। बट ये टाइम कंज्यूमिंग प्रोसेस है। इसी क्वेश्चन को हम लोग ग्राफ से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ ग्राफ में मेरे को एक डाटा क्या पता है कि एप्सिलॉन, ये ग्राफ का पैटर्न तुम लोग के इमेज दिमाग में बैठ जाना चाहिए। इसके इमेज को दिमाग में बैठा लोगे तो ये कभी नहीं निकलने वाला, और मैं जिस तरीके से बता रहा हूं उस तरीके से इसके इमेज को दिमाग में बैठाना है। तो मैंने ध्यान देना, वाई एक्सिस में एप्सिलॉन और एक्स एक्सिस में आर लिया है, और ये एप्सिलॉन और आर के बीच ग्राफ है for any fix value of zeta. जैसे ये ब्लू वाला graph for fix value of zeta equal to zeta 1 के लिए है, ये ग्रीन वाला graph fix value of zeta equal to zeta 2 के लिए। और यहाँ इंपॉर्टेंट ये है कि जीटा 2 मेरा अभी जीटा 1 से ज्यादा है। अब पैटर्न क्या है, एक चीज तो ध्यान देना जो लगभग सबको पता होता है कि r इक्वल टू 0 हो या r इक्वल टू रूट टू हो, दोनों केस में एप्सिलॉन की वैल्यू 1 है, चाहे कोई भी वैल्यू ऑफ जीटा हो। R इक्वल टू 0 पे भी हमेशा एप्सिलॉन 1 होगा और r इक्वल टू रूट टू पे भी हमेशा एप्सिलॉन 1 होगा। अगला important point, r equal to 0 से रूट टू के बीच दिख रहा होगा कि एप्सिलॉन 1 से ज्यादा है, तो r इक्वल टू 0 से रूट टू के बीच हमेशा एप्सिलॉन 1 से ज्यादा होगा, चाहे कोई भी वैल्यू ऑफ जीटा हो, ठीक है। वैसे r ग्रेटर देन रूट टू पे हमेशा एप्सिलॉन 1 से कम होगा। तो इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है एक तो कि r इक्वल टू, ये r की वैल्यू है ना, जो भी रेंज लिखना, 0 से रूट टू के बीच हमेशा एप्सिलॉन ग्रेटर देन 1 होगा, और r ग्रेटर देन रूट टू पे हमेशा epsilon, r greater than root two पे हमेशा एप्सिलॉन 1 से कम होगा, और r इक्वल टू 0 और रूट टू पे हमेशा एप्सिलॉन 1 होगा। यहां तक ठीक है। बट इतना पैटर्न सबको पता होता है, उससे इंपॉर्टेंट एक पैटर्न और है, तुम लोग को दिख रहा होगा कि जीटा टू जीटा वन से ज्यादा है, और जब मैं जीटा बढ़ा रहा हूं तो r इक्वल टू 0 से रूट टू के बीच ग्राफ नीचे शिफ्ट हो रहा है, नीचे शिफ्ट हो रहा है मतलब एप्सिलॉन कम हो रहा है, भले एप्सिलॉन कम हो रहा है बट है 1 से ज्यादा। And r greater than root two पे ग्राफ ऊपर शिफ्ट हो रहा है जीटा बढ़ाने पे, और जीटा बढ़ाने पे ग्राफ ऊपर शिफ्ट हो रहा है मतलब एप्सिलॉन बढ़ रहा है, एप्सिलॉन बढ़ रहा है बट रहेगा 1 से कम। ये पैटर्न सबसे इंपॉर्टेंट है, यानी इंपॉर्टेंट पैटर्न यहां तक तो सबको याद रहता है, बट अगला इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है कि r इक्वल टू 0 से रूट टू के बीच अगर हम लोग जीटा बढ़ाएंगे तो एप्सिलॉन का ग्राफ नीचे शिफ्ट होगा, यानी एप्सिलॉन डिक्रीज होगा। एप्सिलॉन भले डिक्रीज हो रहा है बट रहेगा 1 से ज्यादा। Similarly r greater than root two पे इस रेंज पे r is greater than root two, बस ये समझ गए तो क्वेश्चन ग्राफ से इजीली सॉल्व हो जाएगा। जीटा बढ़ाने पे एप्सिलॉन का ग्राफ ऊपर शिफ्ट होगा, यानी एप्सिलॉन की वैल्यू बढ़ेगी। एप्सिलॉन की वैल्यू भले बढ़ रही है बट रहेगा 1 से कम। बस ये पैटर्न समझ गए तो क्वेश्चन ग्राफ से सॉल्व हो जाएगा। कैसे?
क्वेश्चन में ध्यान दोगे ना तो भले मेरे को चार कॉम्बिनेशन आइसोलेटर का दिया, बट उस चार कॉम्बिनेशन में के की अल्टीमेटली टू वैल्यू दी है, मतलब आर की दो वैल्यू दी है और जीटा की टू वैल्यू दी है, एक पॉइंट सेवन और पॉइंट जीरो सेवन, और पॉइंट सेवन पॉइंट जीरो सेवन में पॉइंट सेवन ज्यादा है और पॉइंट जीरो सेवन कम है। और जीटा बढ़ाएंगे तो आर इक्वल टू जीरो से रूट टू के बीच ग्राफ नीचे शिफ्ट रहेगा, बट होगा वन से ज्यादा। Are greater than root two पे ग्राफ ऊपर शिफ्ट होगा, बट रहेगा वन से कम एप्सिलॉन का, ये ध्यान रखना है। तो मैं क्या करता हूं, पहले तो के की दो वैल्यू दी है, फर्स्ट और सेकंड दोनों केस में के six forty newton, uh, kilo newton per metre है, तो फर्स्ट और केस दोनों केस का आर सेम आएगा क्या? सेकंड एंड थर्ड और फोर्थ दोनों केस का के 22.5 किलो न्यूटन पर मीटर है, तो दोनों केस का आर भी सेम आएगा, थर्ड और फोर्थ। तो हम लोग क्या करते हैं ना, पहले इन दो वैल्यू ऑफ के के कॉरस्पॉन्डिंग are निकाल लेते हैं। तो एक के की वैल्यू मेरे को क्या दी है, when K is equal to 640 kilo newton per metre, उसको न्यूटन पर मीटर में कन्वर्ट करोगे तो 640 triple zero newton per metre आएगा। इस के को कॉरस्पॉन्डिंग अगर मैं ओमेगा एन निकालूं तो ओमेगा एन क्या होगा, square root of K by M, K is six forty triple zero newton per metre and M is hundred K G, M is hundred K G. इस वैल्यू को पुट करोगे तो कितना आएगा, स्क्वायर रूट ऑफ 6400 हो जाएगा। It will come, calculation you can check, it will come 80 radian per second. Clear point. और इस वैल्यू के कॉरस्पॉन्डिंग अगर आर निकालोगे, R is omega by omega n, I am writing directly, omega is 40 radian per second and omega n is 80 radian per second. You can check, it will come point eight, sorry point five. Now we have to see whether it is less than root 2 or greater than root 2. Sir, it is less than root 2 because root 2 is 1.414. Less than मतलब अगर r 0 से रूट टू के बीच है तो पक्का एप्सिलॉन कुछ भी वैल्यू ऑफ जीटा हो 1 से ज्यादा होगा और जीटा बढ़ाने पे एप्सिलॉन का ग्राफ नीचे आएगा। ये दो पैटर्न है, यहां तक क्लियर है क्या? अच्छा, सेकेंड वैल्यू ऑफ जो के दिया है मैं इधर लिख देता हूं, ठीक है। When K is equal to 22.5 kilonewton per meter, convert it into SI unit, it will be 22500 newton per meter. इसके कॉरेस्पॉन्डिंग अगर ओमेगा एन निकालोगे तो omega n is nothing but square root of K by M. Here K is 22500 and M is 100 kg, तो omega n will come 15 radian per second. You can check calculation. So इस वैल्यू के ऑफ के के कॉरेस्पॉन्डिंग आर क्या होगा, R is omega by omega n, omega is 40 and omega n is 15. How much it is coming? 40 divided by 15, it is coming 2.667. अच्छी बात है 2.667 आया, बट ये रूट टू से ज्यादा है कि रूट टू से कम? रूट टू is means 1.414, तो ये उससे ज्यादा है क्या? So it is greater than root two. और r greater than root two है तो पहले तो कोई भी वैल्यू ऑफ जीटा हो एप्सिलॉन 1 से कम होगा, और जीटा बढ़ाने पे एप्सिलॉन का ग्राफ ऊपर शिफ्ट होगा, यानी एप्सिलॉन बढ़ेगा, ठीक है। तो अगर हम लोग इन चारों केस को कंपेयर करें तो चार केस में फर्स्ट केस और सेकंड केस में के 640 किलो न्यूटन पर मीटर था, मतलब फर्स्ट और सेकंड दोनों केस का आर 0.5 होगा क्या, मतलब less than root two. Third and fourth case दोनों केस पे के 22.5 किलो न्यूटन पर मीटर था थर्ड और फोर्थ, तो दोनों केस का आर 2.667 होगा क्या, यानी ग्रेटर देन रूट टू। तो अल्टीमेटली देखोगे तो आर की दो ही वैल्यू है, एक value less than root two पे आ रहा है और एक ग्रेटर देन रूट टू में। बट इस दो आर पे दो अलग अलग जीटा दिया, इस आर पॉइंट फाइव का में एक बार जीटा पॉइंट सेवन दिया और एक बार पॉइंट जीरो सेवन। फर्स्ट केस में जीटा कितना है पॉइंट सेवन, सेकंड केस में पॉइंट जीरो सेवन।
सो फर्स्ट आइसोलेटर पे आर तो 0.5 है, जीटा 0.7। सेकेंड आइसोलेटर में भी आर 0.5 है बट जीटा 0.07, ठीक है, मतलब उसी आर पे जीटा अलग है और जीटा बढ़ाने पे जीरो से रूट टू के बीच ग्राफ नीचे शिफ्ट होता है और रूट टू के बाद ग्राफ ऊपर शिफ्ट होता है, बस ये ध्यान रखना है। ये रूट टू के बाद का वैल्यू है और थर्ड आइसोलेटर में चेक कर लेना जीटा पॉइंट सेवन दिया है, फोर्थ केस पे आइसोलेटर पे जीटा पॉइंट जीरो सेवन दिया है। तो अल्टीमेटली मेरे को जो ट्रांसमिसिबिलिटी का ग्राफ बनाना है, पहले तो मैं बोलूँ क्या दो जीटा के लिए देखना है, एक पॉइंट सेवन और पॉइंट जीरो सेवन, क्योंकि जीटा की दो ही वैल्यूज दी है, ठीक है, जिसमें पॉइंट सेवन ज्यादा है और पॉइंट जीरो सेवन कम है, ठीक है। तो ग्राफ का पैटर्न तो यही रहेगा, ठीक है, जीरो से रूट टू के बीच एप्सिलॉन वन से ज्यादा, रूट टू के बाद एप्सिलॉन वन से कम, जीरो से रूट टू के बीच जीटा बढ़ाने पे एप्सिलॉन का ग्राफ नीचे आएगा, रूट टू के बाद एप्सिलॉन का ग्राफ ऊपर जाएगा। तो जाहिर सी बात है इन, यहाँ भी ये दो जीटा के लिए बना हुआ है, तो जीटा वन कम लेसर वैल्यू होगी, जीटा टू लार्जर वैल्यू होगी। तो सपोज लेसर वैल्यू मेरा जीटा का पॉइंट जीरो सेवन दिया है ना, तो ये जीरो वन यानी जीरो पॉइंट जीरो सेवन के लिए ग्राफ है ये जीटा इक्वल टू, ठीक है, यही ग्राफ बनेगा, ठीक है। या इस ग्राफ को एक बार के लिए कॉपी कर लेता हूं अलग से ना, ये मेन ग्राफ इसको एक्सप्लेन किया था, इसको नहीं छेड़ते हैं हम लोग, हम्म, ठीक है, ये हो गया, ठीक है। तो सपोज ये मैं zeta equal to point zero seven के लिए बना लिया, जीरो से रूट टू के बीच, जीरो से रूट टू के बीच एप्सिलॉन वन से ज़्यादा, रूट टू के बाद एप्सिलॉन वन से कम, ये ब्लू वाला ग्राफ। फिर मैं जीटा बढ़ा दिया, नेक्स्ट जीटा जीरो पॉइंट सेवन है और जीटा बढ़ाने के इसके ग्राफ नीचे और इसके बाद ग्राफ ऊपर जो जीटा टू है इस वैल्यू के हिसाब से, तो ग्रीन वाला ग्राफ ज्यादा जीटा के लिए है यानी जीरो पॉइंट सेवन, और सेम पैटर्न फॉलो किया। क्लियर पॉइंट ये हो गया। अब यहां पर हो गया। अब मेरे को फर्स्ट केस का आर कितना है पॉइंट फाइव, सेकंड का भी आर पॉइंट फाइव है, तो R equal to point five less than root two है, तो लेस देन रूट टू। तो सपोज ये जो मेरा वैल्यू है ये आर इक्वल टू पॉइंट फाइव वाला रेंज है, ठीक है। अब आर इक्वल टू पॉइंट फाइव, ध्यान देना फर्स्ट केस का भी आर पॉइंट फाइव है और सेकंड केस का भी आर पॉइंट फाइव है। अब फर्स्ट केस में एप्सिलॉन की वैल्यू कितनी होगी, तो फर्स्ट केस का आर पॉइंट फाइव मतलब ये वाली वैल्यू, और फर्स्ट केस पे जीटा कितना है, फर्स्ट केस में जीटा पॉइंट सेवन है क्या, लार्जर पॉइंट सेवन ये ग्रीन वाला ग्राफ है क्या, तो फर्स्ट केस का जो एप्सिलॉन होगा वो इस पॉइंट पे आएगा क्या, और फर्स्ट केस के एप्सिलॉन को मैं एप्सिलॉन वन बोल दे रहा, हाँ सर ये हो गया। सेकंड केस का अगर मैं पॉइंट बात करूं उसको एप्सिलॉन वन बोल दिया, सेकंड केस का एप्सिलॉन का एप्सिलॉन टू बोल दूंगा। सेकंड केस का भी आर पॉइंट फाइव ही है बट सेकंड केस का जीटा लेसर है जीरो पॉइंट जीरो सेवन, तो सेकंड केस का आर पॉइंट फाइव है मतलब इसी हाइट में आएगा, और सेकंड केस का जीटा पॉइंट जीरो सेवन है जो ब्लू वाला ग्राफ है, तो ये पॉइंट मिलेगा क्या। और सेकंड केस के एप्सिलॉन को एप्सिलॉन खुद देख सकते हो कि एप्सिलॉन टू ज्यादा है एप्सिलॉन वन कम है, क्योंकि जीरो से रूट टू के बीच जीटा बढ़ाने पे एप्सिलॉन कम होता है और जीटा ये जा, ये ज्यादा वाला जीटा है मतलब इसका एप्सिलॉन कम होगा, ठीक है, ये हो गया जीरो से रूट टू के बीच। अब रूट टू के बाद थर्ड केस का आर रूट टू से ज्यादा है यानी two point six six seven, और फोर्थ केस का भी R two point six six seven root two से ज्यादा है, रूट टू से ज्यादा मतलब इधर कहीं आएगा। तो सपोज ये वाला जो पॉइंट है इसके कोरस्पॉन्डिंग जो मेरा आर है 2.667 है which is greater than root two. अब थर्ड केस का भी आर इतना ही है और फोर्थ केस का भी आर इतना ही है, ठीक है। अब थर्ड केस के एप्सिलॉन को मैं एप्सिलॉन थ्री बोल देता हूं, तो ग्राफ में कहां मिलेगा R 2.667 and third case का जीटा 0.7 है, 0.7 मतलब लार्जर, लार्जर जीटा ग्रीन वाले ग्राफ का है क्या। सो थर्ड वाले केस का, थर्ड वाले केस का ये पॉइंट, ठीक है, आर 2.667 और जीटा 0.7 लार्जर जीटा, ये हो गया क्या। तो थर्ड केस के एप्सिलॉन को मैं एप्सिलॉन थ्री बोल देता हूं, ये हो गया। अगला लास्ट केस, लास्ट केस का भी आर 2.2667 है एंड जीटा 0.07 और जीटा 0.07 ब्लू वाला ग्राफ है क्या, है ना। तो ये हो गया आर 2.667 और जीटा 0.07 और फोर्थ केस के एप्सिलॉन को मैं एप्सिलॉन फोर बोल दे रहा। जैसे ये ग्राफ बनाओगे, और ये ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि आर ग्रेटर देन रूट टू पे जीटा बढ़ाने पे ग्राफ ऊपर शिफ्ट होता है, तो ग्रीन वाला जीटा ज्यादा था इसलिए ये ग्राफ ऊपर है। यहां तक क्लियर है क्या। अब इसको इजीली अरेंज कर सकते हो इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एप्सिलॉन, और जो मेरा इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एप्सिलॉन है वही increasing order of F T होगा, ठीक है। तो जो सबसे कम एप्सिलॉन आएगा उसको पहले लिखना है, तो सबसे कम एप्सिलॉन फोर्थ केस का है क्या, तो एप्सिलॉन फोर सबसे कम है। उसके बाद next greater value epsilon three है, next greater value epsilon one है, है और सबसे लार्जेस्ट वैल्यू एप्सिलॉन टू है क्या, तो ये इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एप्सिलॉन हो गया, यानी इंक्रीजिंग ऑर्डर ऑफ एफ टी यही पूछा था। तो सबसे उसको कौन सा आइसोलेटर का एप्सिलॉन सबसे कम आया, फोर, उसके बाद थ्री, उसके बाद वन और उसके बाद टू। क्या हो जाएगा ऑर्डर, फोर थ्री वन टू। केवल ग्राफ से क्वेश्चन सॉल्व हो गया। और न्यूमेरिकल में तुम लोग कर भी सकते हो, चारों केस का आर और जीटा यहाँ पुट करना, एप्सिलॉन निकालना, यही अरेंजमेंट आएगा। क्या आया एक बार चेक कर लेता, पता चला गलत टिक कर दिया तो four three one two, four three one two, clear point. तो इससे क्या सीखने को मिलता है, ऑप्शन सी इज करेक्ट, वो तो सॉल्व कर लिए। ध्यान देना, मतलब हम लोग क्वेश्चंस को किस तरीके से देखें, ध्यान देना। ये transmissibility का ग्राफ सब पढ़ते होगे, सब ये चीज जानते भी होगे, बट कुछ पॉइंट मिस हो जाता है। बट इस तरीके से क्वेश्चन सॉल्व करोगे ना, तो इस तरीके के क्वेश्चन के थ्रू प्रैक्टिस करोगे ना, तो अपने आप उसके कॉन्सेप्ट सारे क्लियर हो जाएंगे। इसको मैं बोलता हूं discussion through problem, discussion through problem, clear point. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चंस के थ्रू प्रैक्टिस करना। पढ़ लिए, कॉन्सेप्ट बना लिए, वो अच्छी बात है, बट उसके बाद उसको शार्प करने के लिए, कॉन्फिडेंस को बढ़ाने के लिए क्वेश्चंस के थ्रू कॉन्सेप्ट डिस्कशन करना या कॉन्सेप्ट क्वेश्चन के थ्रू डिस्कस सीखना बहुत ज्यादा जरूरी है। क्लियर पॉइंट, ठीक है। और इसी चीज को ध्यान पर रखते हुए एक बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट भी तुम लोग को आगे आने वाला है। ये तो क्वेश्चन हो गया, बहुत अच्छा क्वेश्चन था, जिसका नाम दिख रहा होगा एक्सक्लूसिव एडिशन फॉर GATE 2023 2023 mechanical engineering. और ये दोनों के लिए, चाहे कोई पेड स्टूडेंट हो हमारा, चाहे वो अनपेड स्टूडेंट हो, क्या आने वाला है डीटीपी ट्रिपल फोर। ये क्या है ये जल्द ही पता चलेगा, बट बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। बस एक ही चीज ध्यान रखना आ, कि अच्छे से रैंक से GATE को क्लियर करने के लिए एक बार कॉन्सेप्ट बिल्ड होने के बाद हम लोग को कॉन्सेप्ट को शार्प करना होगा, और शार्प करने का सबसे बेस्ट जरिया क्या है, क्वेश्चंस के थ्रू सीखो। जैसे ये क्वेश्चन के थ्रू तुम लोग को मेरे ख्याल से अगर सिंसियरली देखे होगे तो तुम लोग को बहुत चीज सीखने को मिला होगा। ओके।